दोस्तों आपने अपने जीवन में कई बार ट्रेन में सफर किया होगा, कई बार मुश्किलों का सामना भी किया होगा और कई बार यात्रा के दौरान आपका दिल रोमांच से भी भराया होगा लेकिन क्या आपने कभी ऐसे रेलवे रूट पर यात्रा की है जो आपको मौत से सामना कराते हुए जिन्दगी से रूबरू कराए आप सोच रहोंगे कि भला ऐसी खतरनाक यात्रा कौन करना चाहेगा लेकिन घबलाईए मत जनाब दुनिया में इंजीनियरों की एक ऐसी जमात है जिसने अपने हुनर और विज्ञान के बूते उन मुश्किल रास्तों पर रेलवे ट्राक की दुनिया बिचाई है जहां कुद्रत ने भी अपने हाथ खड़े कर लिये हो जिया दोस्तों आज हम आपको ऐसे ही कुछ खतरनाख रेलवे ट्राक से रूबरू करवाएंगे जो दुनिया के सबसे खतरनाख रेल रूट के रूप में जाने जाते हैं तो आईए दोस्तों जानते हैं दुनिया के सबसे खतरनाक railway tracks के बारे में जो आपके होश उड़ा देंगे लेकिन दोस्तों आगे वीडियो शुरू करने से पहले आपसे सिर्फ एक ही request है कि वीडियो को like जरूर करते है Devil's nose train एक और जो हो दोस्तों इस train को Devil's nose क्यों कहा जाता है ये इस train में सफर करने वाले लोग ही बहतर बता सकते है जिग्जाग रोड की वज़ा से लोगों को लगता है कि ये train खाई में गिरने वाली है पर असल में ऐसा कुछ भी नहीं होता जिस तरह से उचे पहाडों को फोड कर इस train का रास्ता बनाया गया है इसके क्या ही कहने एक तरफ खाई, दूसरी तरफ खड़ा पहार और सरसर आगे बढ़ती train ये महाल काफी अंजाना और डराबना लगता है इस चीज को अगर कोई चीज और ज्यादा खौफनाक बनाती है तो वो है इसके तीखे मोड मोड लेती train में मौजूद लोगों की जान हलक में ना आ जाये ऐसा होई नहीं सकता कौर कीज़े एगर पटरी से train फिसल गई तो अंतिम संसकार करने के लिए हड़ियां भी नहीं बचेंगी और पटरिंगों से train फिसलने की घटनाए यहाँ पहले भी हो चुकी है स्विद्जर लैंड की पहाड़ों को चीरती हुई गुजरती ये train शानदार लगती है इस जगा के महत्व को इसी से समझा जा सकता है कि इस जगा को योनेसको ने धरोहर की सूची में शामिल किया है वादियों से भरी ये जगा सचमे पृत्वी पे मौझूद जन्नत की तरह नज़र आती है और अल्बुला ट्रेन के सफर का सबसे बड़ा अकर्शन अगर कुछ है तो वो है ये लैंड वाटर पूल जमीन से 213 फीट उचे इस पुल को खुबसूरती का अजूबा कहा जाता है हरी हरी जाडियों से गुजरती ट्रेन का सफर जब इस पुल तक आरुकता है तो अचा लगता है जैसे आप किसी फैंटसी फिल्म का एक करदार हो और यहाँ की खुबसूरती को दिल तक उतारने के लिए आपकी दो आँखे भी कम पड़ जाएंगे पर इतनी ज्यादा उचाई से दौरते स्ट्रेन में सफर करना आपके डर का भी इमतिहान हो सकता है और जिंदगी खत्म होने से पहले स्ट्रेन का सफर हर इनसान को जरूर करना चाहिए दोस्तों 175 किलोमेटर दूरी का ये रेलवे ट्रैक अमेरिका को कैनेडा से जोडने का काम करता है ये रेलवे अलास्का की एक बहुत खतरनाग जगा से होकर गुजरती है 1889 में जब इस जगा सोने की खोज की गई तब इस रेलवे ट्रैक का निर्मान की आ गया था आज भी इस रेलवे ट्रैक का कई हिस्सा लकड़ी से बना हुआ है और नए सीरे से बने हुए ट्रैक सक्रिये होने के साथ-साथ छोटी-छोटी सुरंगों से होकर गुजरती है इस ट्रेन में सफर कर रहे हैं मुसाफर जब गहरी खाई और उंचे ब्रिच से होकर गुजरते हैं तो डर के मारे काप जाते हैं क्योंकि यहाँ जो खड़ी चट्टाने हैं उनकी उंचाई कभी कभी 300 मीटर जितनी ज्यादा होती है और सर्दियों में इस जगा से गुजरना और भी ज्यादा खौफ से भरा होता है कोहरा ठंडावा और पूरी तरह से अंधेरे से भरी सुरंगों से अगर आप डरे नहीं तो आपको एक जामबाज ही कहा जाएगा दम्यानमार ट्रेन म्यानमार देश में स्थेतिय ट्रेन रोमांच की खोच करने वालों के लिए एक सो नहरा मौका है